ये पार्ट अलग से रिकॉर्ड कर रहा हूँ जस्ट टू टेल यू आज का लेक्चर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके पहले वाला लेक्चर अगर देखा है तो ये वाला समझेगा। एंड आज के लेक्चर का पूरा PDF डिस्क्रिप्शन में, तो उसको भी डाउनलोड कर लेना और पढ़ लेना, ठीक है? बाय।
भाई और बहनों, देवियों और सज्जनों, हमने शुरू किया था carbon compounds from SSC class 10 science 1 chapter number 9, जिसका आज देखेंगे Lecture 3। Lecture 3 पेज नंबर 117 और 118 पर आधारित होगा, जिसमें हम सिर्फ और सिर्फ functional groups in carbon compounds के बारे में बात करने वाले हैं। आज का लेक्चर बहुत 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 ज्यादा इंपॉर्टेंट है from the point of view of IUPAC nomenclature, जो हम आने वाले समय में, आने वाले लेक्चर्स में देखने वाले हैं। वो अगर आपको अच्छे से समझना है, नॉमेनक्लेचर मतलब कंपाउंड्स को नाम कैसे दिए जाते हैं, वो पार्ट अगर आपको अच्छे से समझना है तो आज का लेक्चर बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, पूरा देखना। And if you are new to the channel, subscribe करना, शेयर करना, वीडियो को लाइक भी करना और वो घंटे का आइकन बजाकर चले जाना। तो शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। थोड़ा सा रिकैप, थोड़ा सा रिवीजन हो जाए। लास्ट लेक्चर में हमने हाइड्रोकार्बन्स के बारे में पढ़ा था। क्या होते हैं हाइड्रोकार्बन्स? ऐसे कंपाउंड जिसके अंदर सिर्फ कार्बन एंड हाइड्रोजन प्रेजेंट है, करेक्ट। हाइड्रोकार्बन दो तरीके के होते हैं, हमने पढ़ा है, open chain and close chain. Close chain में हमने दो चीजें पढ़ी थी, साइक्लोहेक्सेन आता है जिसका फॉर्मूला होता है C six H twelve, C six H twelve, and हमने बेंजीन के बारे में पढ़ा था जिसका फॉर्मूला होता है C six H six. Cyclohexane, benzene बहुत ही इजी थे, उनको बनाने का तरीका भी बहुत ही ज्यादा आसान था। ओपन चेन हाइड्रोकार्बन में दो चीजें होती हैं, वहां पे होते हैं सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन एंड अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन। अब ये जो सैचुरेटेड हैं वो हाइड्रोजन से भरे हुए होते हैं, जो हमने लास्ट लेक्चर में देखा था। एंड वहां पर दो कार्बन एटम के बीच में हमेशा सिंगल बॉन्ड आता है, एंड इनको हम प्यार से मोहब्बत से क्या बुलाते हैं, अल्केन्स बुलाते हैं, ठीक है। एंड अनसैचुरेटेड में दो चीजें होती हैं, कार्बन कार्बन के बीच में या तो डबल बॉन्ड आ सकता है या फिर दो कार्बन एटम के बीच में ट्रिपल बॉन्ड आ सकता है। ये जो डबल बॉन्ड वाले कंपाउंड है उनको हम प्यार से मोहब्बत से क्या बुलाते हैं, अल्कीन बुलाते हैं। एंड जो ट्रिपल बॉन्ड वाले कंपाउंड हैं उनको हम अल्काइंस बुलाते हैं। वैसे ही अल्केन, अल्कीन, अल्काइन, इनका हमने जनरल फॉर्मूला भी देखा था जिससे हम उनके स्ट्रक्चर्स बना सकते हैं। अल्केन्स का जनरल फॉर्मूला क्या था, C N H two N plus two. इसको यूज करके हमने पूरा अल्केन का सीरीज बनाया था, methane, ethane, propane, butane, pentane बनाया था ना। आई होप आपने भी प्रैक्टिस किया होगा। अल्कीन का जनरल फॉर्मूला C N H two N, इसको भी यूज करके हमने अल्कीन का सीरीज बनाया था। एंड वो इथीन से स्टार्ट होता है, वहां पे मीथीन नहीं आता है, है ना। दो कार्बन से ही स्टार्ट होगा अल्कीन्स। एंड फिर अल्काइन का जनरल फॉर्मूला क्या था, C N H two N minus two, उसका भी हमने सीरीज बनाकर देखा था।
ठीक है, ये सब तो हमने पढ़ा, लेकिन यहां पर बहुत सारे लोगों ने मुझे डाउट्स पूछा, काफी सारे क्वेश्चंस आ रहे थे कि सर अल्केन का जो जनरल फॉर्मूला है C N H two N plus two, वो साइक्लोहेक्सेन में अप्लाई नहीं हो रहा है, साइक्लोहेक्सेन में एप्लीकेबल नहीं है। ऑब्वियस सी बात है, नहीं होगा ना। साइक्लिक कंपाउंड अलग है, उनका स्ट्रक्चर अलग है, तो उनका फॉर्मूला भी अलग होगा। अल्केन्स ओपन चेन है, उनका स्ट्रक्चर अलग है, उनका फॉर्मूला अलग रहेगा। तो अल्केन का और साइक्लोहेक्सेन का फॉर्मूला कंपेयर मत करो, दोनों अलग चीजें हैं, ठीक है। एंड फिर लोग बेंजीन को अल्कीन्स के साथ कंपेयर कर रहे हैं, वो भी गलत है। बेंजीन एक अलग ही आइटम है, उसका अलग ही नशा है। बेंजीन अरोमेटिक compounds में आता है, उनकी केमिस्ट्री अलग होती है, उनके प्रॉपर्टीज अलग होती है। तो बेंजीन को अल्कीन के साथ कंपेयर मत करो, ठीक है। ओपन चेन अपनी जगह है, क्लोज चेन अपनी जगह है, दोनों को साथ में कंपेयर करने की कोई जरूरत नहीं है, ठीक है। बहुत ही क्लियर है। तो हमने यहां तक क्या बोला कि कार्बन एंड हाइड्रोजन के बीच में जो भी compounds बनते हैं उनको हाइड्रोकार्बन बोलते हैं, बढ़िया। लेकिन हमें एक और बात पता है कि कार्बन दूसरे एलिमेंट्स के साथ भी बॉन्ड बना सकता है। Many different compounds can be formed by bonding of carbon with other elements such as halogens. हमारा जो कार्बन है वो Halogens के साथ भी बॉन्ड बना सकता है। अभी हेलोजन कौन है? Group number 17 of the periodic table, उसके अंदर कौन आता है? Fluorine, chlorine, bromine, iodine, astatine. उसको हम याद कैसे रखते हैं? फर्स्ट क्लास बिरयानी, मेरे साथ साथ बोलना, first class biryani I ate, fluorine, chlorine, bromine, iodine, astatine, first class biryani I ate, ये होते हैं हेलोजन। एंड उसके साथ भी carbon compounds बनाए जा सकते हैं। फिर हमारा कार्बन ऑक्सीजन के साथ बॉन्ड बनाता है एंड बहुत सारे compounds बनाता है। हमारा कार्बन सल्फर के साथ बॉन्ड बना सकता है, नाइट्रोजन के साथ बॉन्ड बना सकता है, फॉस्फोरस के साथ बॉन्ड बना सकता है, कार्बन किसी के साथ भी बॉन्ड बना सकता है। एंड because of that बहुत अलग-अलग टाइप के compounds बनने वाले हैं जिनके बारे में हम आज बात करेंगे। आपके टेक्स्ट बुक में ना बहुत सारी चीजें नहीं दी हैं, आधी अधूरी दी हुई है, तो फील नहीं आता है, मजा नहीं आता है, वाइब नहीं आता है, समझ में नहीं आता है। तो वो जो चीजें हैं, बेसिक चीजें, वो मैं आपको बताऊंगा, कुछ चीजें एक्स्ट्रा बताऊंगा जो आपके टेक्स्ट बुक में नहीं दी हुई है, उनको आप समझ लो, उसको आप अच्छे से पढ़ लो, आपकी ऑर्गेनिक केमिस्ट्री बहुत ज्यादा सिंप्लीफाई हो जाएगी, बहुत ज्यादा इजी हो जाएगी। तो कुछ बेसिक बातें करते हैं, ध्यान से सुनना। हमने लिया मीथेन, मीथेन का फॉर्मूला होता है सी एच फोर एंड उसका स्ट्रक्चर ऐसा दिखता है, बीच में एक कार्बन, आजू बाजू चार हाइड्रोजन, सी एच फोर। इसका एक हाइड्रोजन अगर मैं निकाल दूं ऐसे, तो क्या बचा? कार्बन बचा, तीन हाइड्रोजन बचे एंड कार्बन के पास एक खुला बॉन्ड है। क्या है? खुला बॉन्ड।
ये जो स्ट्रक्चर है ना, इसको हम एक्सपांडेड फॉर्म बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Expanded form. इसका अगर मैं कंडेंस्ड फॉर्म लिखूं तो वो कैसा दिखेगा? एक कार्बन, तीन हाइड्रोजन है, उसको मैं ऐसे H3 लिख सकता हूं, तो ये हो गया कंडेंस्ड फॉर्मूला CH3, and खुला बॉन्ड है ना, उसको हम ऐसे दिखाएंगे। तो ये जो ग्रुप बनता है CH3, इस ग्रुप को हम बोलते हैं मिथाइल ग्रुप। बेसिक समझो, मीथेन में से एक हाइड्रोजन निकाल दिया तो क्या बचा? CH3, खुला बॉन्ड, इसको बोलते हैं मिथाइल ग्रुप। बहुत सिंपल, एक बात समझ गई। फिर लेते हैं इथेन। इथेन का फॉर्मूला होता है C2H6, दो कार्बन छह हाइड्रोजन, जिसका स्ट्रक्चर ऐसा दिखता है, बीच में दो कार्बन है, आजू बाजू छह हाइड्रोजन है। इसमें से भी मैं अगर एक हाइड्रोजन को निकाल दूं ऐसे, तो मेरे पास क्या बचता है? दो कार्बन और पांच हाइड्रोजन। इसका कंडेंस्ड फॉर्मूला कैसे रहेगा? देखो, पहला कार्बन और उसका तीन hydrogen CH3, single bond, दूसरा कार्बन और उसके दो hydrogen CH2, and second carbon पे खुला बॉन्ड है तो वो ऐसे दिखेगा। तो ये जो स्ट्रक्चर बनता है CH3CH2, इसको हम बोलते हैं इथाइल ग्रुप। बहुत बढ़िया। इथेन में से एक हाइड्रोजन निकल गया तो क्या बन गया? इथाइल बन गया। मीथेन का मिथाइल बना, इथेन का इथाइल बना। तो अगर मैं प्रोपेन लूं C3H8, उसका स्ट्रक्चर कैसा है? तीन कार्बन आठ हाइड्रोजन, इसमें से एक हाइड्रोजन अगर निकाल दिया C3H7, इसका कंडेंस्ड फॉर्मूला कैसे लिखेंगे? CH3, पहला कार्बन तीन हाइड्रोजन बॉन्ड, दूसरा कार्बन दो हाइड्रोजन CH2, तीसरा कार्बन दो हाइड्रोजन CH2 and एक खुला बॉन्ड। तो ये जो ग्रुप बनता है CH3 CH2 CH2, इसको हम क्या बोलेंगे? प्रोपाइल बोलेंगे। समझ रहे हो? वाइब आ रहा है, फील आ रहा है। मीथेन मिथाइल बना, इथेन इथाइल बना, प्रोपेन प्रोपाइल बना, तो ब्यूटेन क्या बनेगा? ब्यूटाइल बनेगा। ब्यूटेन में से एक हाइड्रोजन निकाल दो तो ब्यूटाइल बनेगा, पेंटेन में से एक हाइड्रोजन निकाल दो तो पेंटाइल बनेगा। तो मुद्दा क्या है सुनो, when an alkane loses one hydrogen, जब भी अल्केन में से एक हाइड्रोजन निकाल दिया जाता है तो alkyl ग्रुप बनता है। क्या बनता है? Alkyl group. Methane methyl, ethane ethyl, propane propyl, alkane alkyl. समझ रहे हो? एंड ये जो alkyl ग्रुप होता है उसको हम आर से रिप्रेजेंट करते हैं, अल्फाबेट आर से रिप्रेजेंट किया जाता है। ये आर कुछ भी हो सकता है, मिथाइल हो सकता है, इथाइल हो सकता है, प्रोपाइल हो सकता है, butyl, pentyl, hexyl, heptyl, octyl, nonyl, decyl, कुछ भी हो सकता है। आर मतलब alkyl ग्रुप, इतना याद रखो।
ये एक बात समझ में आ गई। तो अब यहां पे कुछ कंपाउंड बनाकर देखते हैं। मुझे बताओ ये क्या है? एक कार्बन, तीन हाइड्रोजन एंड एक खुला बॉन्ड, इसको हम क्या बोलते हैं? मिथाइल ग्रुप बोलते हैं। अभी अभी बनाकर देखा, आप जानते हो इसे। इसका जो खुला बॉन्ड है ना, वहां पर अगर मैं क्लोरीन लगाऊं, ठीक है, C H three C L, तो ये कुछ नया कंपाउंड बन गया। इसकी प्रॉपर्टीज कुछ अलग होंगी, इसके फंक्शंस कुछ अलग होंगे। इसको हम नाम क्या देंगे? इसको बुलाएंगे मिथाइल क्लोराइड। क्लोरीन लग गया तो क्लोराइड बुलाएंगे, मिथाइल क्लोराइड। बहुत सिंपल, हटा दो क्लोरीन को। अगर मैं यहां पर बी आर ब्रोमीन लगाऊं तो कुछ अलग कंपाउंड बन गया, नया कंपाउंड बन गया, इसकी प्रॉपर्टीज अलग होंगी, इसके फंक्शंस अलग होंगे। इसको हम क्या बुलाएंगे? मिथाइल डिग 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 ब्रोमाइड। बहुत सिंपल, नया नाम हो गया। ब्रोमीन हटा दो, यहां पर हम फ्लोरीन लगाते हैं, F C H three F, तो एक नया कंपाउंड बन गया जिसकी नई प्रॉपर्टीज होंगी, नया फंक्शंस होगा। इसको हम क्या बुलाएंगे? मिथाइल फ्लोराइड। तो यहां पर मैंने क्या किया, जो सी एच थ्री ग्रुप था हमारे पास मिथाइल, उसको मैंने अलग-अलग चीजें लगाकर देखी तो अलग-अलग कंपाउंड्स बनने लगे। फील आ रहा है? अब आपको एक बात बताता हूं, ये जो मिथाइल क्लोराइड है, मिथाइल ब्रोमाइड है, मिथाइल फ्लोराइड है, ये कॉमन नेम्स हैं। कौन से नेम्स हैं? Common names. हर एक कंपाउंड के दो नाम होते हैं, common name and official IUPAC name. ठीक है, फॉर एग्जांपल मेरी बात करो, मेरे भी बहुत सारे नाम हैं, कुछ कॉमन नेम है, कुछ ऑफिशियल नेम है। मेरा कॉमन नेम क्या है? मेरे को लोग पार्थू, मोमो, मोमो सब बुलाते हैं। अच्छा, मेरा जो सरनेम है वो मोमाया है, ठीक है, ऐसे कोई रैंडम नेम मैंने नहीं डाला है वहां पे, इट इज एक्चुअली मोमाया। तो लोग मुझे मोमू, मोमो सब बुलाते हैं, ये कॉमन नेम है। तो मेरा ऑफिशियल नेम क्या है? मिस्टर Parth Momaya. वैसे ही कंपाउंड का भी कॉमन नेम होता है और ऑफिशियल आईयूपीएसी नेम होता है। तो मिथाइल फ्लोराइड कॉमन नेम है, तो इसका ऑफिशियल नेम क्या है? फ्लोरोमीथेन। एंड डोंट वरी, कोई भी डरने की बात नहीं है। ये जो भी नाम बता रहा हूं आईयूपीएसी नेम, ये हम डिटेल में आने वाले समय में पढ़ने वाले हैं, तो अभी इसकी कोई भी चिंता मत करो। यहां पर सिर्फ मैं आपको थोड़ा सा फील दे रहा हूं, थोड़ा सा वाइब दे रहा हूं, ठीक है, टेंशन मत लो, नाम याद नहीं रहेगा तो भी चलेगा, आगे जाके हम डिटेल में पढ़ने वाले हैं। कूल कूल, चलो दूसरा एग्जांपल लेते हैं। क्या लिया मैंने? C H three single bond C H two खुला बॉन्ड, इसको हमने क्या बोला था? इथाइल बोला था, ठीक है ना। इथेन में से एक हाइड्रोजन निकाल दिया तो क्या बन गया? इथाइल। इसको अगर मैं एफ लगा दूं तो कुछ नया कंपाउंड बन जाएगा जिसकी कुछ नई प्रॉपर्टीज होंगी, इसको हम बोलेंगे इथाइल फ्लोराइड। ये इसका कॉमन नेम है, तो इसका आईयूपीएसी नेम क्या होता है? फ्लोरोइथेन। बहुत सिंपल, बहुत बढ़िया। एक और एग्जांपल लेते हैं, चलो ये क्या है? C H three single bond C H two single bond C H two खुला बॉन्ड, इसको हमने प्रोपाइल बोला था, अभी अभी बनाकर देखा। इसको अगर एफ लगा दें तो ये क्या बन जाता है, प्रोपाइल फ्लोराइड। ये इसका कॉमन नेम है, तो इसका ऑफिशियल नेम क्या होगा, फ्लोरोप्रोपेन। तो मुद्दा ये है कि अगर मैं कोई भी अल्केन लूं, ध्यान से सुनना मैं क्या बता रहा हूं, कोई भी अल्केन लिया, उसका एक हाइड्रोजन निकाल दिया एंड वहां पर मैंने कुछ नया लगा दिया, फ्लोरीन लगा दिया, क्लोरीन लगा दिया, ब्रोमीन, आयोडीन, कुछ भी लगा दो, तो एक नया कंपाउंड बन जाता है जिसकी प्रॉपर्टीज अलग होती हैं, जिसके फंक्शंस अलग होते हैं। समझ रहे हो? तो देखो, the atom of the element which is substituted for hydrogen, hydrogen निकालकर हमने जो भी कुछ लगाया उसको हम बोलते हैं हेटेरो एटम। क्या बोलते हैं? Hetero atom. तो ये फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, ये जो भी हम लगा रहे हैं ये सब कौन है? हेटेरो एटम्स हैं। फील लो, बात को समझो, हाइड्रोजन को निकाल के जो भी लगाएंगे वो क्या है? हेटेरो एटम है। एंड ये सारे Halogens हैं। तो अब आपको एक और इंटरेस्टिंग बात बताता हूं। अल्केन का और हैलोजन का जो भी कंपाउंड बनता है, समझ के लो हाँ ध्यान से, अल्केन का और हैलोजन का जो भी कंपाउंड बनता है उसका एक जनरल फॉर्मूला होता है, जीएफ होता है उसका general formula, and that is R single bond. What is R? R क्या है? Alkyl group, methyl, ethyl, propyl, butyl, pentyl, कुछ भी हो सकता है। R single bond X, X मतलब हैलोजन, आर एक्स, आर मतलब alkyl ग्रुप, एक्स मतलब halogen, chlorine, bromine, iodine, fluorine, कुछ भी हो सकता है। तो इनको हम बोलते हैं एल्काइल, आर मतलब एल्काइल, एक्स मतलब हैलाइड। तो इन compounds का नाम है एल्काइल हैलाइड्स। ये कॉमन नेम है, ये कॉमन नेम है। तो ऑफिशियल नेम क्या रहेगा? Haloalkanes. Fluoromethane, fluoroethane, fluoropropane, haloalkane, ये इसका आईयूपीएसी नेम होता है। याद नहीं रहेगा तो भी चलेगा, डोंट वरी, ये सब हम आने वाले टाइम में पढ़ने वाले हैं। अभी सिर्फ थोड़ा सा फील ले लो ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का। तो हैलोजन कंपाउंड का जनरल फॉर्मूला याद रखना, आर एक्स, क्या बोलेंगे? आर एक्स। थोड़ा आगे चलते हैं। अच्छा, फिर ये लोग ने क्या बोला है, sometimes heteroatoms are not alone. अभी हमने क्लोरीन का एक एटम लगाया, फ्लोरीन का एक एटम लगाया, ब्रोमीन का एक एटम लगाया, हमने सिंगल सिंगल एटम लगा कर देखा। लेकिन ये लोग बोलते हैं कि हर बार सिंगल सिंगल एटम नहीं होगा। These heteroatoms can exist in the form of group of atoms. मतलब ये हेटेरो एटम ग्रुप बनाकर भी आ सकते हैं। एग्जाम्पल लेते हैं, let us understand with the help of one example. चलो, ये कौन है? एक कार्बन तीन हाइड्रोजन, एक खुला बॉन्ड, इसको हमने मिथाइल बोला है। अगर इस खुले बॉन्ड पे मैंने एक ऑक्सीजन लगाया एंड ये ऑक्सीजन दूसरे हाइड्रोजन से कनेक्टेड है, तो ये क्या हो गया? OH।
OH हाइड्रोक्साइड। तो ये क्या है? हाइड्रोक्सिल ग्रुप है। OH मतलब हाइड्रोक्सिल ग्रुप। तो क्या ये मिथाइल हाइड्रोक्साइड बन जाएगा? ना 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 ना, वो इनऑर्गेनिक में होता है। Sodium hydroxide, magnesium hydroxide, calcium hydroxide, ये सब इनऑर्गेनिक कंपाउंड है। जब हाइड्रोक्सिल ग्रुप कार्बन कंपाउंड में आता है, ऑर्गेनिक कंपाउंड में आता है, तो वो बन जाता है Alcohol. तो ये क्या बना? ये बना मिथाइल Alcohol. ये है methyl alcohol CH3OH। And एक और बात, ये मिथाइल Alcohol इसका क्या है? कॉमन नेम है, ये कॉमन नेम है। ऑफिशियल आईयूपीएसी नेम क्या रहेगा? मेथनॉल। हमने सुना हुआ है मेथनॉल, हमने पढ़ा है, CH3OH। एक और एग्जांपल लेते हैं, चलो। What is this? CH3 single bond CH2 खुला बॉन्ड, इसको हमने इथाइल बोला था, अभी अभी पढ़ा हमने। अगर इसको मैं OH लगा दूं तो ये क्या बन जाएगा? एथाइल Alcohol. सिंपल सी बात है ना, लेकिन ये कॉमन नेम है, तो इसका ऑफिशियल आईयूपीएसी नेम क्या रहेगा भाई? एथेनॉल। ये है ethanol, CH3CH2OH। And इसके फॉर्मूला को अगर और कंडेंस करके लिखना है तो वो CH3 and CH2 है, उसको जोड़ दो, C2H5, I repeat C2H5OH, ये है हमारा एथेनॉल। बहुत सिंपल। एक और एग्जांपल, लास्ट एग्जांपल, चलो। CH3 CH2 CH2 खुला बॉन्ड, ये प्रोपाइल है, उसको लगा दो OH, तो क्या बन जाता है? प्रोपाइल Alcohol. कॉमन नेम है, आईयूपीएसी नेम क्या रहेगा? प्रोपेनॉल। बहुत सिंपल। तो एक बात बताओ, ये जो भी alcohols हम पढ़ रहे हैं इनका भी एक जनरल फॉर्मूला होगा। क्या होता है? आर सिंगल बॉन्ड, आर मतलब alkyl group, methyl, ethyl, propyl, कुछ भी हो सकता है। आर ओ एच, ओ एच मतलब हाइड्रोक्सिल ग्रुप, आर ओ एच, ये हमारा alcohols का जनरल फॉर्मूला है। रिवाइज करते चलो। Halogens का जनरल फॉर्मूला आर एक्स, एक्स मतलब हैलोजन, Alcohol का general formula R O H. And आपको एक सबसे इंपॉर्टेंट बात बताता हूं, मैं जो भी बता रहा हूं, जो भी हम एग्जाम्पल्स ले रहे हैं, ये लिखते चलो। जितना तुम लिखोगे, जितना राइटिंग प्रैक्टिस करोगे, उतना तुम्हारा स्ट्रक्चर्स इजीली बनेगा और तुम्हारी प्रैक्टिस होगी ऑब्वियसली। तो Halogens, उसका जनरल फॉर्मूला आर एक्स, उसके तीन एग्जाम्पल, Alcohol, उसका जनरल फॉर्मूला आर ओ एच, उसके तीन एग्जाम्पल, ये सब लिखो। जब तक लिखोगे नहीं तब तक फील नहीं आएगा, तब तक ऑर्गेनिक केमिस्ट्री नहीं आएगी, ठीक है। तो एक आखिरी बात बताता हूं, ये जो भी हेटेरो एटम्स हमने लगाए, फ्लोरीन लगाया, OH लगाया, chlorine, bromine, because of the hetero atoms हमारे कंपाउंड को नया प्रॉपर्टीज मिला।
मिला कि नहीं मिला? The compounds acquire specific chemical properties. Compound के पास कुछ नया केमिकल प्रॉपर्टी आता है। OH लगाया तो मीथेन का Alcohol बन गया, मेथनॉल बन गया, ईथेन का एथेनॉल बन गया, समझ रहे हो? क्लोरीन लगाया तो मिथाइल क्लोराइड बन गया। कंपाउंड के पास एक नया प्रॉपर्टी आ गया ड्यू टू द हेटेरोएटम्स और the group of atoms that contain the heteroatom. एक सिंपल बात समझो, हेटेरोएटम लगाने से कंपाउंड को नया फंक्शन मिल रहा है। क्या मिल रहा है? कंपाउंड को नया फंक्शन मिल रहा है। So these heteroatoms are called as functional group. मुद्दा समझो, कहानी समझो, हेटेरोएटम से नया फंक्शन मिल रहा है तो उसको हम बोलेंगे फंक्शनल ग्रुप। एक और बात, ये जो डबल बॉन्ड है, ट्रिपल बॉन्ड है, ये भी, इनको भी फंक्शनल ग्रुप माना जाता है। एल्कीन एंड अल्काइन का जो डबल बॉन्ड होता है ना, उसको भी फंक्शनल ग्रुप मानते हैं। यहां तक बात क्लियर हो गई, बिल्कुल क्लियर हो गई। थोड़ा आगे चलते हैं, टॉपिक थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड, थोड़ा कॉम्प्लेक्स होने वाला है, लिखते जाना, प्रैक्टिस करते जाना। पहला फंक्शनल ग्रुप हमने देखा हैलोजन, आर एक्स, एक्स मतलब क्या, क्लोरीन, ब्रोमीन, फ्लोरीन, आयोडीन, कुछ भी हो सकता है। दूसरा फंक्शनल ग्रुप हमने देखा Alcohol, आर ओ एच। तीसरा फंक्शनल ग्रुप देखेंगे carboxylic acid, ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है। इसका जी एफ मतलब जनरल फॉर्मूला होता है R C O O H, R C O O H. तो सबसे पहली बात, ये सी ओ ओ एच कैसा दिखता है, इसका एक्सपांडेड फॉर्म कैसा होगा, पहले वो समझ लेते हैं। ये आ गया हमारा कार्बन। कार्बन कितने बॉन्ड बनाता है? चार बॉन्ड बनाता है। तो सबसे पहले हमारा कार्बन एक डबल बॉन्ड बनाएगा ऑक्सीजन के साथ, C double bond O. Oxygen की वैलेंसी होती है टू। ऑक्सीजन भी दो बॉन्ड बनाता है। ऑक्सीजन ने यहां पर कार्बन के साथ डबल बॉन्ड बनाया, ऑक्सीजन स्टेबल हो गया, बहुत बढ़िया। फिर ये कार्बन एक और बॉन्ड बनाएगा दूसरे ऑक्सीजन के साथ, सी डबल बॉन्ड ओ, बाजू में भी ओ, एंड फिर वो दूसरा ऑक्सीजन एक और सिंगल बॉन्ड बनाता है हाइड्रोजन के साथ। एंड कार्बन ने तीन बॉन्ड बनाए हैं, तो कार्बन का एक बॉन्ड खुला रहेगा लेफ्ट में, देखो इस तरह। एंड ये जो बना C double bond O O H, C O O H, ये हमारा फंक्शनल ग्रुप है, ये हमारा फंक्शनल ग्रुप है। समझ में आ रहा है कैसे बन गया? अब एक बात सुनो, फंक्शनल ग्रुप के अंदर ऑलरेडी एक कार्बन है, कार्बन प्रेजेंट है, तो आर के जगह पर हम एच भी लगा सकते हैं, आर के जगह पर हम हाइड्रोजन भी लगा सकते हैं ऐसे। तो ये हमारा पहला carboxylic acid बनेगा एच सी ओ ओ एच, इसको बोलते हैं फॉर्मिक एसिड।
नाम तो मैं ऐसे ही बता दे रहा हूं बिकॉज आपको पता होना चाहिए आपके अंडरस्टैंडिंग के लिए, याद नहीं रखोगे तो भी चलेगा, कोई बात नहीं है। H C double bond O H, H C O H formic acid. एक और बना के देखें, चलो ये आ गया हमारा functional group C double bond O H. अब कार्बन के बाजू में मैं एक और कार्बन लगा सकता हूं ना, तो ये दूसरा जो कार्बन हमने लगाया वो तीन बॉन्ड बना सकता है हाइड्रोजन के साथ इस तरह से, ठीक है। तो इसको हम अब कंडेंस करते हैं, ये एक्सपांडेड फॉर्म है ना, इसको हम कंडेंस करके लिखेंगे। तो पहले कार्बन को तीन हाइड्रोजन है तो उसको हम सी एच थ्री ऐसे लिख सकते हैं, एंड फिर वो C double bond O O H जो है उसको हम कंडेंस करके सीधा सी ओ ओ एच लिख देंगे, C H three C O O H. इसको आप पहचानते हो, छतरी कुह, ये कौन है? Nothing but acetic acid, vinegar में होता है, हमने पढ़ा हुआ है ये C H three C O H, ठीक है। एसिटिक एसिड में दो कार्बन है, तो अब हम एक और कार्बन ऐड करते हैं। ये हमारा सी ओ एच, उसके बाजू में लगाया सी एच टू, उसके बाजू में लगाया सी एच थ्री, तीन कार्बन हो गए, C H three, C H two, C O O H. इसको बोलेंगे प्रोपियोनिक एसिड। तीन कार्बन है तो प्रॉप लगेगा यहां पे। अच्छा, by the way formic acid, acetic acid, propionic acid, ये तीनों कॉमन नेम है, ये आईयूपीएसी नेम नहीं है। आईयूपीएसी नेम हम बाद में देखेंगे, ठीक है, आने वाले समय में देखेंगे। तो यहां पर एक बात क्लियर हो गई, कार्बोक्सिलिक क्या होता है, आर सी ओ ओ एच, उसका एक्सपांडेड फॉर्म कैसा होता है, C double bond O O H. I hope ये बात क्लियर है। थोड़ा आगे चलते हैं। हमारा फोर्थ फंक्शनल ग्रुप Aldehyde, इसका जी एफ, इसका जनरल फॉर्मूला क्या है, R C H O, R चो। तो सबसे पहली बात ये सी एच ओ कैसा दिखता है, इसका एक्सपांडेड फॉर्म क्या है पहले वो समझ लेते हैं। हमारा एक कार्बन, कार्बन डबल बॉन्ड बनाता है यहां पर भी ऑक्सीजन के साथ, C double bond O, and एक सिंगल बॉन्ड बनाता है बाजू में हाइड्रोजन के साथ, C double bond O H, and left में कार्बन का एक बॉन्ड खुला रहेगा इस तरह। तो ये जो बन गया ये हमारा है functional group C H O, C double bond O H. समझ रहे हो बात को? और यहां पर भी फंक्शनल ग्रुप के अंदर ही एक कार्बन प्रेजेंट है, तो हम आर के जगह पे एच लगा सकते हैं इस तरह। तो ये हमारा पहला Aldehyde बनेगा H C H O, H C H O. इसका नाम क्या है, फॉर्मल्डिहाइड। कॉमन नेम है, नाम याद नहीं रखोगे तो भी चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, बस आपके अंडरस्टैंडिंग के लिए बता रहा हूं। एंड ये वाला स्ट्रक्चर ड्रॉ करो, रीजन है, एक रीजन है, ये वाला स्ट्रक्चर अभी के अभी ड्रॉ करके साइड में रखो, इसके आगे काम आएगा। H C H O formaldehyde बन गया। एक और बनाते हैं, ये आ गया हमारा functional group C double bond O H. अब हम एक कार्बन लगाते हैं बाजू में, एंड ये दूसरा कार्बन जो हमने लगाया वो तीन बॉन्ड बना सकता है हाइड्रोजन के साथ, एक ऊपर, एक लेफ्ट में और एक नीचे। बिल्कुल सही है।
ये एक्सपांडेड फॉर्म है, इसको हम कर देंगे कंडेंस। तो देखो CH3 को हम ऐसे लिख देंगे CH3 and C double bond O H उसको हम लिख देंगे CHO, इस तरह। अब ये क्या बन गया, ये बन गया एसिटल्डिहाइड। ये भी हमने सुना है कहीं ना कहीं किसी ना किसी बायोलॉजी के चैप्टर में, माइक्रोबायोलॉजी वाले चैप्टर में एसिटल्डिहाइड ये शब्द आया था, ये उसका फॉर्मूला है CH3CHO, दो कार्बन एसिटल्डिहाइड, एक कार्बन फॉर्मल्डिहाइड। तो अब तीन कार्बन लेते हैं, ये आ गया अपना CHO, उसके बाजू में लगाएंगे CH2, उसके बाजू में लगाएंगे CH3, तो ये बन जाएगा प्रोपियोनल्डिहाइड। कॉमन नेम्स हैं, आईयूपीएसी नेम हम आने वाले समय में देखेंगे, घड़ी घड़ी बता रहा हूं फिर भी ठीक है, समझ के लो मेरी बात। प्रोपियोनल्डिहाइड ये हो गया। अब मेन पॉइंट, हमारा पांचवा फंक्शनल ग्रुप है Ketone. Ketone का जीएफ जनरल फॉर्मूला होता है R C O R dash, R C O R dash मतलब बीच में सीओ है एंड उसके दोनों बाजू में alkyl groups रहेंगे। सुनो तो ये सीओ कैसा दिखता है, simple carbon double bond oxygen and carbon के दोनों बॉन्ड खुले हुए हैं, ये बन गया तुम्हारा functional group C double bond O. अब यहां पर ना आर जो है वो alkyl ग्रुप ही होगा, लेफ्ट में और राइट में दोनों जगह पर हमें alkyl ग्रुप लगाने हैं। लेकिन फिर आप बोलोगे सर फंक्शनल ग्रुप में तो कार्बन ऑलरेडी है, तो हाइड्रोजन लगाओ ना दोनों जगह पे। अगर मैं हाइड्रोजन लगाऊं तो क्या बनेगा, ये लगाते हैं हाइड्रोजन, क्या बन गया ये HCHO, ये तो फॉर्मल्डिहाइड है, अभी अभी हमने बनाया फॉर्मल्डिहाइड, ये तो चलेगा नहीं। तो मैंने एक CH3 लगाया, CH3CHO, ये एसिटल्डिहाइड है, ये भी हमने बनाकर देखा, अभी बनाया कि नहीं बनाया, CH3CHO acetaldehyde, ये भी नहीं चलेगा, एक और हाइड्रोजन हटा दो, यहां लगा दो CH3, ये कुछ नया बना CH3 C double bond O CH3, ये बना Ketone. समझ रहे हो मेरी बात? Ketone में दोनों जगह पर बाजू में alkyl ग्रुप होने ही चाहिए, CH3 C double bond O CH3। CH3 मतलब मिथाइल ग्रुप, यहां पे कितने मिथाइल ग्रुप हैं, दो मिथाइल ग्रुप हैं, तो इसका नाम पड़ेगा डाई मिथाइल Ketone. कॉमन नेम है, आईयूपीएसी नेम हम बाद में देखेंगे। बाय the way इसको एसीटोन भी बुलाते हैं, जो नेल पॉलिश रिमूवर होता है ना, ये है वो CH3 C double bond O CH3, ठीक है, एसीटोन है ये। अब इसको थोड़ा साइड में हटाओ हटाओ हटाओ। अब मुझे बताओ, हमने चार चीजें पढ़ी, alcohol उसका जनरल फॉर्मूला था ROH, बिल्कुल बढ़िया, बिल्कुल ठीक है। एसिड हमने पढ़ा, उसका जनरल फॉर्मूला था RCOOH, ये भी ठीक है। Aldehyde हमने पढ़ा, उसका फॉर्मूला था RCH double bond O, ठीक है, मैं जैसे जैसे बोल रहा हूं वैसे वैसे मेरे साथ साथ बोलो तो ही याद रहेगा। R C H double bond O aldehyde, and फिर हमने पढ़ा Ketone जो ऐसा दिखता है, R C R double bond O. ठीक है, अब इनको याद रखना है मुझे तो थोड़ी दिक्कत यहां पर हो सकती है, बहुत ज्यादा कंफ्यूजन हो सकता है। गाना गाएंगे, गाना गाओ मेरे साथ साथ गाना, सब कुछ बाहर हो जाएगा। ठीक है, alcohol acid aldehyde ketone, repeat करना, alcohol acid aldehyde ketone, R O H R C O O H R C H double bond O R C R double bond O, alcohol acid aldehyde ketone, R O H R C O O H R C H double bond O R C R double bond O. थोड़ा धीरे गाएं, थोड़ा धीरे स्लो करते हैं। Alcohol acid aldehyde Ketone, यही सीक्वेंस में बोलना है तो ही फील आएगा। Alcohol acid aldehyde ketone, R O H R C O O H R C H double bond O R C R double bond O. ये हो गए तुम्हारे चार फंक्शनल ग्रुप बाय हार्ट यहीं पर। इनके बीच में कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, बिल्कुल क्लियर है ये बात, गाना क्लियर है, बहुत ही सिंपल सा गाना है। थोड़ा आगे चलते हैं, कहानी खत्म नहीं हुई है और तीन फंक्शनल ग्रुप्स हमें पढ़ने हैं। सुनो, छठवां फंक्शनल ग्रुप ether. Ether का जीएफ जनरल फॉर्मूला क्या है? R alkyl group, O R dash, R O R dash, बीच में ऑक्सीजन है और उसके दोनों तरफ alkyl ग्रुप है। तो हमारा ये जो फंक्शनल ग्रुप है ओ, वो कैसा दिखता है? ऑक्सीजन, दोनों बॉन्ड खुला है, ऑक्सीजन के दोनों तरफ alkyl ग्रुप आने चाहिए। लेकिन अगर आप बोलोगे सर हाइड्रोजन लगा के दिखाओ क्या बनेगा, क्या बनेगा? एच ओ एच, ये तो पानी है, ये तो पानी है, मजा नहीं आया यार। हाइड्रोजन हटाओ, मिथाइल ग्रुप लगाओ, सी एच थ्री ओ एच, ये तो Alcohol है, मिथाइल Alcohol हमने बनाकर देखा है, मजा नहीं आया, फील नहीं आया। दूसरा हाइड्रोजन भी हटाओ, वहां पर भी सी एच थ्री लगाओ, अब कुछ नया बना, C H three O C H three. C H three मतलब मिथाइल ग्रुप। कितने मिथाइल ग्रुप हैं? दो हैं, तो इसको हम क्या बोलेंगे? Dimethyl ether. ये बना ether. तो यहां पे कंपलसरीली ऑक्सीजन के दोनों तरफ alkyl ग्रुप होना ही चाहिए, तब जाके बनेगा ether. ये बात याद रखना, ठीक है। चलो फिर हमारा सेवेंथ फंक्शनल ग्रुप है ester. Ester का जीएफ होता है R alkyl group, COO, R C O O R dash, R C O O R dash. तो सबसे पहले सी ओ ओ कैसा दिखता है पहले ये समझ लो। हमें ऑलरेडी पता है कार्बन डबल बॉन्ड ऑक्सीजन रहेगा and carbon single bond oxygen रहेगा। अब यहां पर ऑक्सीजन का एक बॉन्ड खुला रहेगा राइट में एंड कार्बन का एक बॉन्ड खुला रहेगा राइट लेफ्ट में, एंड ये C O O, C double bond O O, ये बन जाएगा हमारा फंक्शनल ग्रुप।
यहां पर भी COO के दोनों तरफ alkyl ग्रुप होना ही चाहिए। लेकिन आप बोलोगे सर फंक्शनल ग्रुप में कार्बन ऑलरेडी है, दोनों जगह अगर हाइड्रोजन लगाएंगे तो क्या बनेगा? क्या बनेगा बना के देखो। चलो एच एच लगाया, H C O O H, H C O O H, ये तो फॉर्मिक एसिड है, carboxylic acid है, ये तो हमने बना के देखा है, मजा नहीं आया, फील नहीं आया। हाइड्रोजन हटाओ, सी एच थ्री लगाओ, C H three C O O H, ये तो एसिटिक एसिड है, है कि नहीं है? C O O H carboxylic acid, तो ये भी फील नहीं आया, मजा नहीं आया, हाइड्रोजन हटाओ, सी एच थ्री लगाओ, अब कुछ नया बना, C H three C O O C H three, ये बना ester और इसका नाम है मिथाइल एसिटेट। कॉमन नेम है, याद रखने की जरूरत नहीं है, आपके अंडरस्टैंडिंग के लिए आपको बता रहा हूं। सारे फंक्शनल ग्रुप्स किस तरह यूज करने हैं समझ में आ गई बात। अब जो मैं बात बता रहा हूं उसको आप लिखो। अगर आपके पास बुक नहीं है, पेन नहीं है, तो उसे ढूंढो, पेन लो, बुक लो, पेपर लो, कुछ भी लो, हाथ पे लिखो, बट लिखो ना ये बात, ध्यान से सुनो। एसिड है COOH and aldehyde है CHO। Acid and aldehyde ये दोनों कार्बन चेन के एंड में आते हैं। हमारी जो कार्बन की चेन होगी ना उसके एंड में रहेंगे एसिड एंड Aldehyde, ठीक है। And ketone, ether and ester, ये तीनों Ketone, ether, ester, ये तीनों कार्बन चेन के बीच में आते हैं, ठीक है। बात समझ रहे हो मेरी? Acid and aldehyde carbon chain के एंड में आते हैं, या तो लेफ्ट एंड में रहेंगे या तो राइट एंड में रहेंगे। Ketone, ether एंड ester ये कार्बन चेन के कहीं पे भी बीच में आ सकते हैं, तो ये फर्क है इनमें, ठीक है। एंड ये फर्क और क्लियर हो जाएगा जब हम आईयूपीएसी नॉमेनक्लेचर देखेंगे। आपको बहुत सारे एग्जांपल्स मैं दूंगा इन सबके, तो वो एकदम क्रिस्टल क्लियर हो जाएगा हमारा कंसेप्ट, ठीक है। चलो फिर हमारा आखिरी फंक्शनल ग्रुप है अमाइन। ये अमाइन जो है ना वो नाइट्रोजन बेस्ड है, यहां पर नाइट्रोजन आने वाला है। चलो इसका जीएफ रहेगा आर, आर मतलब alkyl group, NH2, R NH2, NH2 मतलब अमाइन ग्रुप होता है। एंड ये NH2 कैसा दिखता है, बहुत ही सिंपल है, नाइट्रोजन है, नाइट्रोजन की वैलेंसी कितनी है, 3। नाइट्रोजन 3 बॉन्ड बनाता है तो एक बॉन्ड बनाएगा नीचे हाइड्रोजन के साथ, दूसरा बॉन्ड बनाएगा दूसरे हाइड्रोजन के साथ, एंड एक बॉन्ड लेफ्ट में खुला रहेगा इस तरह। ये बन गया NH2 हमारा फंक्शनल ग्रुप अमाइन का। अब आर जो है वो alkyl ग्रुप होगा, लेकिन आप बोलोगे हाइड्रोजन लगा के तो दिखाओ, नहीं लगा के तो दिखाओ आप क्या बनता है, देखो NH3 अमोनिया बन गया, मजा नहीं आया, हाइड्रोजन को हटाओ, क्या लगाएंगे, alkyl ग्रुप मिथाइल लगा दिया CH3, CH3NH2, इसका नाम क्या होगा, मीथेनमाइन।
ये आईयूपीएसी नेम है बाय द वे, ठीक है, ये आईयूपीएसी नेम है। इसका कॉमन नेम क्या होगा? मिथाइल अमाइन, ठीक है। डोंट वरी, सारे नाम हम आगे जाके आने वाले समय में देखेंगे, अभी सिर्फ कंसेप्ट ले लो, फील ले लो कंसेप्ट का। अब स्क्रीन थोड़ी खाली खाली लग रही है तो एक और एग्जांपल ले लेते हैं। C H three, C H two, N H two, दो कार्बन है मतलब इथेन होगा, तो इसका नाम क्या पड़ा? Ethane amine, methane amine, ethane amine. तो यहां होते हैं हमारे सारे फंक्शनल ग्रुप्स समाप्त। इन सब का एक टेबल बना के इनको पढ़ते हैं अंत में। चलो फटाफट रिवाइज कर लेते हैं। ऑलराइट, तो यहां जो हम फंक्शनल ग्रुप का टेबल बनाएंगे, इस टेबल में तुम्हारे सारे फंक्शनल ग्रुप आ जाएंगे, उनका कंडेंस्ड फॉर्मूला, उनका जनरल फॉर्मूला, सब कुछ देखने वाले हैं। तो यहां पर कुछ कॉलम्स हैं, देखो पहली कॉलम में रहेगा हेटेरो एटम, एटम का नाम, फिर फंक्शनल ग्रुप का नाम रहेगा, फिर उसका जनरल फॉर्मूला एंड फिर उसका कंडेंस्ड जनरल फॉर्मूला। ये जो टेबल मैं बना रहा हूं, जो मैं यहां पे दिखा रहा हूं, यहां पे ये थोड़ा अलग होगा from the table that is in your text book. देखो टेबल तो कोई एग्जाम में पूछता नहीं है, ठीक है, जनरल फॉर्मूला भी तुमको कोई एग्जाम में पूछेगा नहीं, लेकिन हमें सारे जनरल फॉर्मूला याद होने चाहिए। ये जो भी माल मसाला है वो सब हमें याद होना चाहिए, सो दैट हम आईयूपीएसी नॉमेनक्लेचर के जितने भी क्वेश्चन आते हैं वो बहुत अच्छे से और इजीली सॉल्व कर सकें। तो हमें ये क्यों याद रखना है? आईयूपीएसी सॉल्व करने के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है। बढ़िया, तो सबसे पहला है हेटेरो एटम, हमने Halogens लिया था। Halogens में क्या क्या आता है? Chlorine, fluorine, chlorine, bromine, iodine. And name क्या था हमारे फंक्शनल ग्रुप का? हेलो। Haloalkanes हमने बनाए थे ना, तो वहां पे हमने क्लोरो, ब्रोमो, फ्लोरो, आयोडो ये नेम्स यूज किए थे। क्लोरोमीथेन, फ्लोरोमीथेन, फ्लोरोइथेन ये सब हमने बनाया था ना, तो हम यहाँ पे क्लोरो, ब्रोमो, फ्लोरो, आयोडो ये वर्ड यूज करते हैं, ठीक है, फॉर Halogens कंपाउंड। इनका general formula R X, X मतलब क्या? Halogens, सी एल हो सकता है, बी आर हो सकता है, एफ हो सकता है, आई हो सकता है, एक्स रहेगा, ठीक है। एंड इसका कंडेंस जनरल फॉर्मूला कुछ अलग नहीं है, आर एक्स यही रहेगा। ये हो गया तुम्हारा पूरा Halogens, Halogens कंपाउंड। बढ़िया, सिंपल। चलो फिर ऑक्सीजन लेते हैं, हेटेरो एटम ऑक्सीजन। उसका सबसे पहला फंक्शनल ग्रुप हमने देखा, दैट वाज alcohol. अब Alcohol का general formula, expanded general formula था R single bond oxygen single bond H, R O H. And इसका कंडेंस्ड फॉर्मूला अगर हम देखें तो क्या रहेगा? R single bond O H. बहुत सिंपल। फिर दूसरा फंक्शनल ग्रुप ऑक्सीजन वाला, that was carboxylic acid. Carboxylic acid का एक्सपांडेड जनरल फॉर्मूला कैसा था? R C double bond O O H. And इसको कंडेंस किया तो क्या मिलता है हमें? R C O O H, R O H, R C O O H. फिर हमने देखा Aldehyde. Aldehyde का एक्सपांडेड फॉर्म कैसा था? R C double bond O H. बढ़िया, R C H double bond O. And इसको कंडेंस करेंगे तो मिलता है आर सी एच ओ, आर्चो।
इजी है, इजी है, ठीक है, बढ़िया। फिर हमने लिया Ketone. Ketone का expanded general formula R C R double bond O, condense कर दो, क्या मिलेगा? R C O R, R C O R dash, ठीक है, बढ़िया। फिर हमने लिया ether. Ether क्या था? R O R dash. Condense formula भी वही रहेगा, आर ओ आर, और कुछ अलग नहीं बनेगा। एंड फिर हमने लिया ester. Ester का क्या था? R C double bond O O R dash, और उसको कर दो कंडेंस तो क्या हो जाएगा? R C O O R dash. अब देखो गाना आपको याद है ना, alcohol, acid, aldehyde, ketone, R O H R C O O H R C H double bond O R C R double bond O. तो बस उसी तरह से हम ether एंड ester को भी याद रख सकते हैं। Ether ester R O R R C O O R, same rhythm पे चलेगा, R O R R C O O R, ether ester. तो यहां तुम्हारे सारे के सारे functional groups ऑक्सीजन वाले याद हो जाएंगे। एकदम बढ़िया, एकदम सिंपल। एंड फिर लास्ट में हमने हेटेरोएटम किधर है, हेटेरोएटम लिया है नाइट्रोजन, एंड नाइट्रोजन वाला फंक्शनल ग्रुप है अमाइन, जिसका एक्सपांडेड फॉर्मूला कैसा है, आर एन एच टू, नाइट्रोजन दो हाइड्रोजन के साथ बॉन्ड बना रहा है, एंड इसका कंडेंस फॉर्मूला रहेगा आर एन एच टू। ठीक है, बिल्कुल बढ़िया, बिल्कुल सिंपल है यहां तक। तो यहां होता है आज का हमारा लेक्चर समाप्त। हमने सारे फंक्शनल ग्रुप देखे, उनका जनरल फॉर्मूला, उनका कंडेंस फॉर्मूला, उनके एग्जाम्पल्स, उनके नाम, बहुत कुछ देखा है। एंड सिर्फ एक ही बात आपको बोलना चाहूंगा, अगर आप लिखकर प्रैक्टिस नहीं करते हो ना आज का लेक्चर, ये आपको याद नहीं रहेगा। एंड इसके पहले वाला लेक्चर अगर आपने नहीं देखा है तो ये तो कतई समझेगा भी नहीं, बिल्कुल नहीं समझेगा। तो ये वाला लेक्चर, इसके पहले वाला लेक्चर बहुत ही ज्यादा बेसिक है और बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। पूरी शिद्दत से, पूरी कोशिश करके इसको लिखकर प्रैक्टिस करना। ऑर्गेनिक केमिस्ट्री बिना लिखे नहीं होती, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री बिना लिखे नहीं होती, ये बात याद रखना, ठीक है। और दुनियादारी नहीं दूंगा, आपको बताऊंगा। आज का लेक्चर यहीं समाप्त करते हैं। As usual, thank you very much for watching.